हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार Y2 Study पर। आज साथियों इस वीडियो में सीखेंगे हम lcm और hcf। यानी कि दोस्तों देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको lcm भी और उसके साथ साथ hcf भी अच्छे से निकालना सिखाऊंगा। इसलिए दोस्तों अगर आपको lcm और hcf नहीं निकालना आता तो आप लोग हमारे वीडियो पर अंत तक बने रहना, क्योंकि दोस्तों देखिए इस वीडियो को देखने के बाद आपको कभी भी lcm और hcf निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, चाहे वह जितने अंक का lcm या फिर hcf दिया रहे। क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको दो अंकों का और तीन संख्याओं का और दोस्तों चार संख्याओं का lcm और hcf दोनों हल करना सिखाऊंगा, इसलिए आप हमारे वीडियो पर अंत तक बने रहना। तो देखिए दोस्तों, आज का पहला प्रश्न दिया है हमारे पास आठ और पाँच। सबसे पहले इसका हम निकालेंगे lcm और उसके बाद निकालेंगे दोस्तों हम hcf। तो देखिए दोस्तों, lcm क्या होता है? lcm होता है हमारा लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, या फिर इसी को हिंदी में कहते हैं दोस्तों लघुत्तम समापवर्त, या फिर इसी को हिंदी शॉर्ट भाषा में कहते हैं lasa. तो देखिए दोस्तों, लोवेस्ट मतलब क्या होता है? लोवेस्ट मतलब होता है दोस्तों वह छोटी सी छोटी संख्या जो दी हुई संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो जाए, उसी को हम कहते हैं lcm। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर lcm कैसे निकालते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम दी हुई जो संख्या हमारे पास दी रहे, एक संख्या एक संख्या का तो lcm नहीं निकलता, लेकिन दो संख्या, तीन संख्या, चार संख्या, जितनी भी संख्या दी रहे उसमें हम दोस्तों क्या करेंगे, उसमें से कोई भी संख्या हमारा छोटी सी छोटी संख्या से कटनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पर आठ हमारा दो से कट जाएगा लेकिन पाँच नहीं कटेगा, तब हम यहाँ पर सबसे पहले दो से भाग लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों, दो से भाग लगाएंगे तो आठ हमारा चार बार में कट जाएगा, तो यहाँ हो गया चार। अब उसके बाद पाँच नहीं कटेगा दोस्तों, तो पाँच को हम इसे रहने देंगे। उसके बाद फिर दोस्तों हमारा दो से भाग लगाएंगे तो चार कट जाएगा दो बार में, तो यहाँ हो गया दो, और पाँच नहीं कटेगा, पाँच को फिर रहने देंगे। फिर दोस्तों हम दो से भाग लगाएंगे तो यह दो हमारा एक बार में जाएगा और पाँच नहीं कटेगा। फिर हम लास्ट में पाँच से भाग लगाएंगे तो यहाँ पर होगा एक और एक। अब देखिए साथियों, अगर लास्ट में एक एक प्राप्त हो जाए तो वहीं पर हम रहने देते हैं, क्योंकि एक का भाग एक में लगाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए यहाँ से lcm क्या हो गया, यहाँ से यहाँ से दोस्तों lcm हो गया हमारे पास दो गुणे दो गुणे दो गुणे पाँच। तो देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर इसका गुणा लगाएंगे तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ पंचे चालीस, यानी कि यहाँ से हो गया साथियों हमारे पास आठ और पाँच का lcm चालीस, और यही सही उत्तर होगा, क्योंकि दोस्तों देखिए आठ से काटेंगे चालीस को तो पाँच बार जाएगा और पाँच से चालीस को काटेंगे तो आठ बार जाएगा। तो यही वह छोटी से छोटी संख्या है जो दोनों संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। अब देखिए साथियों, अब हम सीखेंगे hcf करना, यानी कि hcf निकालना। तो देखिए साथियों, यहाँ पर दिया है आठ और पाँच। तो देखिए hcf कैसे निकालेंगे। hcf का यानी कि hcf का मतलब होता है दोस्तों हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि हिंदी में कहें तो महत्तम समापवर्त। तो देखिए दोस्तों, इसी को हिंदी की शॉर्ट भाषा में कहते हैं मासा। तो देखिए हाईएस्ट मतलब क्या होता है, हाईएस्ट मतलब होता है वह बड़ी सी संख्या, यानी कि इसका देखिए दोस्तों इसका उदाहरण होगा, यानी कि उदाहरण नहीं, इसका परिभाषा होगा वह बड़ी से बड़ी संख्या जो इन दी हुई संख्याओं को, यानी कि जो इन दी हुई संख्याओं को पूर्णतः विभाजित कर दे, उसी को कहते हैं हम hcf। तो देखिए साथियों, यहाँ पर सबसे पहले हम उससे भाग लगाएंगे जो संख्या हमारे पास दी रहे, लेकिन वह दोनों संख्या उस संख्या से पूर्णतः विभाजित होती रहे। तो देखिए यहाँ पर दो से भाग देंगे दोस्तों तो आठ तो हमारा चला जाएगा, यानी कि कट जाएगा, लेकिन पाँच नहीं कटेगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए ऐसी कोई संख्या नहीं है जो इन दोनों संख्याओं को पूर्णतः एक साथ विभाजित कर दे। तो यहाँ पर होगा दो, दोस्तों हमारे पास एक, क्योंकि एक ऐसी ही संख्या है जो आठ को भी काट सकती है और पाँच को। तो यहाँ से इसका hcf हो जाएगा साथियों हमारे पास, इसका hcf हो गया एक, यानी कि आठ और पाँच का hcf हो जाएगा एक, और यही हमारा करेक्ट उत्तर होगा। तो फिर चलिए साथियों, अब हम देखते हैं तीन संख्याओं का lcm और hcf निकालना। तो देखिए यहाँ पर दिया क्या है, दस, बारह और तीस। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम दो से भाग लगाएंगे, क्योंकि सबसे छोटी संख्या हमारी दो ही है। अगर हम यहाँ पर एक से भाग लगाएंगे तो यहाँ पर दस बार जाएगा, बारह बार जाएगा, तीस बार जाएगा, यानी कि वही हमारा बार बार रिपीट होगा दोस्तों। इसलिए हम यहाँ पर दो से भाग लगाएंगे। तो देखिए दो से भाग लगाएंगे तो यह जाएगा पाँच बार में, और यह जाएगा छः बार में, और यह जाएगा दोस्त साथियों हमारा पंद्रह बार में। अब फिर हमारा दो से कट जाएगा, क्योंकि छः अभी दो से विभाजित हो जाएगा। तो यहाँ पर फिर दो से भाग देंगे तो यह हो गया हमारा पाँच, और छः जाएगा तीन बार में, पंद्रह नहीं कटेगा साथियों, तो पंद्रह को हम रहने देंगे। अब यहाँ पर दो से नहीं कटेगा तो तीन से काटते हैं, तो यह हो गया पाँच, एक और पंद्रह जाएगा पाँच बार में, तो यह हो गया पाँच एक पाँच। अब फिर साथियों तीन से नहीं कटेगा तो पाँच काट लेते हैं, तो यह हो गया एक एक और एक। तो देखिए साथियों लास्ट में हमें एक एक प्राप्त हो गया, तो यहीं तक हम रहने देते हैं। अब देखिए यहाँ पर lcm बराबर हो गया दो गुणे दो, फिर गुणा करेंगे तीन और गुणा करेंगे पाँच। अब देखिए साथियों, यह हो गया दो दूनी चार, चार तिहाई बारह, बारह पंचे साठ, यानी कि यहाँ से इसका LCM हो गया सिक्सटी, यानी कि साठ हमारा सही उत्तर हो जाएगा साथियों। तो इसका दस, बारह और तीस, साठ ऐसी संख्या है जो दस, बारह, तीस तीनों से पूर्णतः विभाजित हो जाएगा। तो फिर चलिए साथियों, अब इसी का हम देख लेते हैं HCF यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो देखिए साथियों, सबसे पहले इसे हम एक से काटेंगे, लेकिन एक से काटने का हमें कोई मतलब नहीं होता, तो इसे हम काटेंगे साथियों अब दो से, क्योंकि देखिए दोस्तों दो से हमारा दस भी कटेगा, बारह भी कटेगा और तीस भी, तीस भी कट जाएगा। हम ऐसी संख्या से काटेंगे जो तीनों संख्या को एक साथ विभाजित कर सके। तो देखिए दो से काटेंगे तो पाँच बार जाएगा या छः बार जाएगा और यह पंद्रह बार जाएगा साथियों। अब देखिए पाँच, छः और पंद्रह कोई ऐसी संख्या नहीं है साथियों हमारे पास जो इन तीनों को एक साथ विभाजित कर सके। तो यहाँ पर हो गया हमारे पास एक होगा, लेकिन एक का लिखने का कोई मतलब नहीं होता। तो यहाँ से इसका HCF हो जाएगा साथियों हमारे पास दो, यानी कि सिर्फ हमें दो ही प्राप्त हुआ है, तो इसका HCF होगा दो, हमारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा। तो फिर चलिए साथियों, अब हम देखते हैं चार संख्याओं का HCF या और LCM निकालना। तो देखिए यहाँ पर दिया है दो, आठ, पाँच, चार। तो देखिए सबसे पहले इसे हम काटेंगे दो से, तो यह जाएगा एक बार, यह जाएगा चार बार, पाँच नहीं कटेगा, चार जाएगा दो बार। तो देखिए साथियों, अब फिर इसे हम दो से काट लेते हैं, तो यह जाएगा एक बार, यह जाएगा दो बार, पाँच नहीं कटेगा और दो जाएगा एक बार। फिर दो से काटेंगे एक, एक, पाँच और एक। अब फिर इसे हम पाँच काट लेते हैं क्योंकि पाँच ही हमारे पास बचा है। तो यहाँ से हो गया एक एक हमारे पास प्राप्त। अब देखिए साथियों, उसके बाद हम इन सभी का गुणा करेंगे, तो यहाँ से LCM बराबर हो गया दो गुणे दो गुणे दो गुणे पाँच। तो देखिए साथियों, यहाँ से दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ पंचे चालीस, यानी कि इसका LCM हो जाएगा चालीस। तो देखिए साथियों, अब इसका हम सीखेंगे HCF। तो देखिए HCF हमारा इसका क्या होगा, इसका HCF दोस्तों देखिए देखने से हमें पता चल रहा है कि यह चारों संख्याएं किसी एक संख्या से नहीं कटेगा, तो इसका HCF हो जाएगा एक, क्योंकि एक ऐसी संख्या है जो इन चारों को काट सकता है। तो यहाँ से इसका HCF हो गया साथियों हमारे पास एक, और यही इसका राइट उत्तर होगा। तो फिर चलिए दोस्तों, अब हम मिलते हैं अगले क्लास में कुछ अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ऐसे ही प्रश्न डेली चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।